जैहिन सात्यों स्वागत है आपका Self Study Classes विस समिजन यूटूब चैनल और दोस्तों एप में दोस्तों बहुत सारे स्टुडेंट को एप डाउनलोड नहीं करते बर रहा है या फिर कर भी दिया है तो कोर्स भी नहीं देख पा रहे हैं तो मैं आज उनको बता दूँ कि यह जो Self Study Classes इस परकार से जब आप Play Store से करते हैं तो यह आपका वैल जो है आईकन उसमें लगा हुआ है है ना तो इस परकार से Self Study Classes आपको सर्च करना है और ऐसे आईकन में आपको एप मिलने बाला है तो दोस्तों हम देखें कि Play Store में आपको इस परकार से देखेगा यह Self Study Classes एप दिखने बाला है यह Image उसमें डली है यह आईकन यह Logo उसमें डला है अब दोस्तों इसको Install करना है यहां से आप Install करेंगे ठीक है अब Install करेंगे तो बहां पर आपको नंबर मांगेगा जीमेल नंबर मांगेगा तो आपको OTP आएगा तो आप रेजिस्टर करके आँगे बढ़ेंगे तो सात्यों आज का सेसन स्टार्ट करते हैं अगर अभी तक आपने Self-Study Classes एप डाउनलोड नहीं किया है तो प्ले स्टोर में सर्च करें Self-Study Classes और एप जरूर डाउनलोड करने ठीक है जैहिन सात्यों स्वागत है आपका Self-Study Classes विस्तमित जैन यूटूब चैनल में तो सात्यों आज हम पढ़ने वाले हैं वर्णमाला ठीक है इसके पहले दोस्तों हमने पढ़ा क्या हिंदी भासा को पढ़ा हिंदी की विविन बोलियों को पढ़ा आज हम वर्णमाला को पढ़ेंगे वर्णमाला में कितने अक्षर होते हैं हैना कितने स्वर होते हैं कितने बेंजन होते हैं यह सारी चीज़ें आज हम यहाँ पर पढ़ने वाले हैं तो पूरा वीडियो आपको जरूर देखना है दोस्तों अज हम देखें कि बरनों की वेवस्ते समूह को क्या कहते हैं वर्णमाला कहते हैं अब यहसे अपन अलग-अलग लिख दें आ यहां लिख दो भाई यहां लिख दो हैंना डा लिख दो फिर यह वेवस्ते समूह नहीं होता है जो दो क्या कहलाती है वर्णमाला कहलाती है तो अपन पढ़ते आ है बचपन से लिखें वर्ण उस मूलध्वानी को कहते जिसका खंड ना हो खंड ना हो जैसे पानी तो पा धन आ धन न ना आता है इन द्वनियों पा, आ, न, ई को क्या कहेंगे हम वर्न कहेंगे यानि कि जो पानी है दोस्तों इसमें ये जो है वर्नों से मिलकर कि ये सब्द बना हुआ है और ये जो वर्न होते हैं इनके टुकडे नहीं हो सकते इनके टुकडे नहीं हो सकते हैना ये क्या कहलाते हैं ठीके द्वनी या फिर वर्ण कहलाती हैं या अक्षर भी इने कहा जाता ठीके तो हिंदी में वावन वर्ण हैं कितनी हैं वावन वर्ण हैं जिसमें 11 क्या हैं 11 स्वर हैं और दोस्तो 33 क्या हैं 33 बेंजन हैं सभी को पता है 4 क्या हैं सन्युक्त बेंजन हैं ठीके 4 उसमें है और अम और आहा यह क्या होते हैं दोस्तों यह अनुस्वर होता है और यह बिसर्ग होते हैं अता इनका विवरण इस प्रकार है तो यहां पर आपने देख लिया चोटी सी नार्मल शी कॉस्चन आते हैं यहां पर कि वर्णमाला में कितने अक्षर होते हैं कितने वर्ण होते स्वर्व कोन्सा होता है ठीक? तो यहाँ पर आपको समझ में आगी अब हम दोश्वy वर्णमाला को देखेंगे कि वर्णमाला को दो भागों में बाटा गया एक तो आपका हो गया है स्वर्व ठीक? दूसरा हो जाएगा बैणजन ठीक? तो इनको आप को याद रखेंगे यहाँ पर हम स्वर्व को देखेंगे दोस्तों तो स्वर्व को भी यहाँ देखो हिरस्टो दीर्ग और सन्योक्त ठीक है यह क्या है स्वर कहलाती है और दोस्तों पिलुत स्वर भी आती है इसमें पिलुत जिसमें जादा टाइम लगता है खेर इतना जाएगा दीर्गिस्वर कौन से हैं तो आ, ई, उ, ये क्या कहलाते हैं दीर्गिस्वर कहलाते हैं ठीक है इनी के अंदर दोस्तों ये भी आते हैं ये भी दीर्गिस्वर के अंतरगत आते हैं लेकिन सन्युक्त स्वर्ग की अगर बात करें तो ये सन्युक्त स्वर कहलाते हैं ऐ यैई ऑव ये क्या कहिलाती हैं जो कि दोस्तो अनेक स्वरों के मेलसे बनते हैं ठीक है मेल से जैसे आ और और डी मिलकर क्या बना रहा है ए और एम मिलकर आई बना रहा है ये क्या कहिलाती हैं संभुआर की न्तरगत आते हैं और इन्हें दीर की सीरैनी में भी रखा जाता है नuire आपके संन्युक्ति स्वर हो गए यह धीर हो गए स्वर कहलाते हैं किस पर्स बेंजन कहलाते हैं अंतस्त बेंजन की अगर बात करें तो या रा ला और वा यह क्या कहलाती है अब आप से चीदा पूछा जाएगर निमनमया से बताईए कौन सा अंतस्त बेंजन है या फिर अंतस्त बेंजन नहीं है तो या रा ला वा यह अंतस्त बें पर वर ये असपरस बहेंजन कहलाती हैं उप यहां पर देखेंगे दोस्तो, अनूसर क्या कहलातीक है, इन्हें को विरत कहलाती हैं, उठशिप्त बहेंजन हैं, आप से पूछा जाएगा, निमने मैं से बताए ये कौन से उत्षिप्त बेंजन है तो रा उड़ा आपको पता होनी चाहिए ठीक है फिर बात करें सन्युक्त बेंजन की तो छा त्रा ग्यासर चत्रग्यसर चत्रग्यसर ये क्या कहलाती है शन्युक्त बेंजन कहलाती है सन्युक्त बेंजन यानि की दोस अदासा और रावन की स्रावन गए यहां से कॉस्चर बनता है निम्नवय से बताई यह कौन सा सन्युक्त बेंजन है या पर नहीं है ठीक है और यह आप से पूंचा जाएगा कि छा किन वरणों के योग से बनता है तो आपको यह सा पता होनी चाहिए यह जो सन्युक्त होते है यह पहला जो वर्न होता है इसमें हलनत लगा रहता है मलतलब यह आदा रहता है ठीक है तो यह भी आपको ध्यान रखने दो छत्रग इस रहे हैं चैन्युक्त वर्न है आगत ध्वनिया कौन-कौनसी है अगत दुनिया का खा गा जा फा यह यहां पर यहां पर नुक्ता लग बाधा के होता है, इनके उचाळ में किसी ensuite दूसरे वरणी की सहायथा नहीं ली जाती, यानि कि स्वर उसे कहते ही हैं, जो स्वतंद्र रूप से उच्चरित होती होती है, वो क्या कहलाते ही, श्वर कहलाते हैं, और दूसरे वरणों की इन में सहायता नहीं ली जाती है हिंदी में स्वरों की संक्या कितनी है 11 होती है हिरस्तस्वर की A, E, O और री ये हिरस्तस्वर कहलाते हैं आपसे पूंचा जाएगा इनमने मैंसे बताईए कौन सा हिरस्तस्वर है तो आपको पता होने चाहिए कि ये हिरस्तस्वर कहलाते है तो इतनी चीज़ें आपको पता होने चाहिए यहीं से क्वेस्चन बनता है बन जाते है आराम से एक दो बार वीडियो को देखिए दीर्गिस्वर में A, E, O और A भी रखे जाते हैं और संज्वर भी अपन में यहां पर पढ़ लिये ठीक है तो हिंदी के बेंजन देखो बेंजन उन वरनों को कहते जिनका उचान स्वरों की सहाईता से होता है तो सबसे पहले हमने देखा था कि वरनमाला को दो भागों में बाटा गया एक तो स्वर, दूसरा बेंजन, स्वर का देखा कि स्वर स्वतंतर रूप से उच्रित होते हैं, जब कि जो बेंजन है वो स्वरों की सहायता से जोस्टो के बनता है, तो इसमें आधा चा है और आ है तो यह आ क्या है, स्वार है, है ना मदलब इस जो का बेंजन है यह क्एा स्वार की सहायता से दोस्तों इसमें बना है یعنी का में आदा का और आ इसमें स्छोपा हुआ है अब खा देखें तो आदा खा और आ मिल करके बना खा जब हम पूरा ना लेते हैं खा ज Venice में क्या होता है आ छुपा रहता है इसमें आ तो स्वरों की सहायता से यह बेंजन बोले जाती है उच्छरेत होती है ठीक है अता हिंदी में कितने हैं 33 बेंजन है जो इस पिरकार से इस पर्स बेंजन की बात करें तो यह कावर्ग चावर्ग टावर्ग तावर्ग और पावर् कचट तप यह सिकर लोग कचट तप तो काखा गागा या और इंग्या चाचा जाजा या ताठा डाढ़ा ताथा दाधाना पाफा बाभा मा यह इस पर से बेंजन कहलाती ठीक है अनतस्त बेंजन या रा ला वा अनतस्त कहलाती है आप से पूचा जाएगा निमने मैंसे तो सा, सा, सा और हा यह क्या कहलाती है उसमें वेंजन कहलाती ठीक है स्वर जिन वरनों का उच्छन किसी अवरोध या बाधा के करण होता है यह अपने आप में स्वतंत्र होती है इनका वरगी करण किस परकार है देखें यहाँ पर हिरस्त स्वर आ, ई, उ, और री यह क्या क स्वर ये भी दुर्भी मात्रिक होते हैं तो इन्हें दोस्तों ये जो होते हैं इन्हें भी कायमें दीर के स्वर में हो और जाता है और इससे 3 का अंक लगाया जाता है जैसे ए, जैसे ओम के इस प्रकार से तो यह क्या होते हैं? सिरमात्रिक होते हैं कौन से? पिलतस्वर तो यह स्वरों के बारे में अपने देखा अनुनासिक में आपने देखा यह इसका उचान नाक एमम मोह से होता है यहां निरना अनुनासिक देखो इसके उचाड में ना तो बिंदी और ना तो चांद बिंदी का प्रियोग किया जाता है वो निरना अनुनासिक कहलाते है जैसे इलाहबाद बनारस इधर उधर उधर यहां पर अनुनासिक जिनका उचाड नाक और महधवानों से होता है अनुसर जिनका उचाड दोस्तो नाक से होता है और निरना अनुनासिक इसके उचाड में ना तो आगत ध्वनी आ एवाली आगत ध्वनी कहलाती है अपन डाक्टर लिखते ना ऐसे हैं ना तो यह आगत ध्वनी है अग्रस्वर कौन कौन से हैं ई ए ए आई यह अग्रस्वर कहलाती है मद्यसवर आ है ठीके पस्च़स्वर आ उ उ ओ यह क्या कहलाती है ठीके विब्रत आ ए अ औ यह विब्रत है इतनी चीज़ें आपको याद रख्टी नहीं है, रहत्ससवर कौन से हैं, दीर के कौन से संयोग, यहीं से question पूछ लिया जाएगा आपसे, आयोगबाय अम और इबिसर्ग, यह क्या कहलाती है, यहां से question पूछे जाती हैं, दोस्तों ठीक है, इनको याद रख्टी ना, हिंद स्वरों की सहायता से होता, इस पर्स बेंजन कौन से हैं, तो का से मा तक इनकी संक्या कितनी होती है, पच्चीस होती है, ठीक है, अंतस्त बेंजन कौन से हैं, तो या, रा, ला, वा, इनकी संक्या कितनी होती है, चार होती है, उसमें बेंजन की कौन, इनकी संक्या चार होती आप से पूच़ा जाए गर निमनमेसी बताएं को इसा दुईगुडि बेंजन है। इना आगत धनिया में हमने देखा यह नुक्त लगा है। यह नुक्त वाली आगत धनिया कहलाती प्रिकंपत या लुंटित जो हो जाती है रा आ जाता है रा ये प्रिकंपत या फिर लुंटित बेंजन कहलाता है ठीके पार्सविक बेंजन कौन सा है तो ला है नासिक के बेंजन कौन सा है तो यमगणनम जो बर्गी की पंचम अक्षर होती है वो नासिक के बेंजन कहलाती है रधर्दित स्वर्दै को या और वा, ये अर्दित कंट से इनका उचन होता है चाचा जाज़ा, मूर्दा से होता है टार्ग का ठाठा, डाढा, ला, दानत से होता है लोज़ा, पाफा बाबा, मा, यह अपने देख लिया ना का चाट तप है ना और यहां देखो कंथ है फिर तालू चावर्ग तावर्ग मूर्धा से तावर्ग दंत से और अंत में पावर्ग जो होता है वो ओष्ट से होता है तो इनको अपन को याद रख़ें ना अंगला देखें दोस्तों इंग्या इंग्या वाला जो होता है इसका यह तालू से प्लस नासिक्या से है ना तो कंठ और नासिक्या से नासिक्या तो आई गई इसमें है ना मूर्दा और नासिक्या से होता है राका दंत और नासिक्या से होता है नाका ओस्ट और नासिक्या से होता है माका तो यह क्या है यम गड़नम यानि की वर्ग का पंचम एक चार है और यह दोस्तों एक रंबा दिन का उचार होता है तीक है इनको अपन को याद रखती ना है अब यहाँ पर आते हैं आगे देखते हैं और भी बहुत ही महत्पूर्ण है यहाँ पर यह और आई का उचानस्तान क्या है कंठ प्लस तालू यानि कि कंठ तालब में से कहा जाता है एई कंठ तालू है ना एई कंठ तालू ओ आउ कंठ ओस्ट ओ अव कंठ तौस्ट एक तालूificación श्चानस्तान है और ओऊ जो है एक कंठ तौस्ट व्याले आधार पर घोसत्तों की आधार पर तोर पर और मुख भाग के आधार पर ये बेंजनों का बर्गी करन किया गया तो सबसे पहले हम देखेंगे दोस्तों आपको याद रख़ें ना प्रत्यक बर्ग का पहला तीसरा और पांच वर्ण हमने बर्ग देखा ना काचा टका वर्ग चावर्ग टावर्ग है ना यह बर्ग के पहले तीसरे और पांच वर्ण को क्या कहा जाता है अलपप्रान वो अलपप्रान के अंतरगत आते हैं महाप्र प्रतेक बर्ग में देखें तो ये दूसरा बर्ग है और ये क्या है च्छौथा बर्गार के इंतर बाकि एक तीन और पांच एन फजा ठीक है और दोस्तों यहाँ पर देखें अगोस प्रत्यक बर्ग का यहां का फागा यहां का पहला और दूसरा अगोस ठीक है जैसे यहाँ पर देखें तो का और खा यह क्या कहलाएंगी ये कहलाएंगे आपके अगोस कहलाएंगे तो आप समझ गए बर्ग के 25 अक्षर में जो का चाटा कावर्ग चावर्ग होते हैं इनी बर्ग के प्रतम और दुती अक्षर जो कहलाते हैं वो क्या कहलाते हैं दोस्तों अगोस कहलाते हैं ठीक है सगोस की बात करें तो सगोस में प को पता चल गया तो यहाँ पर अपने अल्प प्राण महा प्राण मतलब एक तीन पाँच महा प्राण मतलब दो चार ठीक है अगोस मतलब एक दो और सगोस मतलब तीन चार पाँच ठीक है अल्प प्राण और पंचम, तो ये क्या हो जाएगा? का, गा, और ये यहां, चा, जा, यहां, तो ये क्या होती है? 135 याध रखने ना, बोले 135 अलप प्रान हैं, है ना? और 24 उसमें, तो 24 में मतलब 2 और 4, तो दूसरा और चतौर तक्चर हो जाएंगे, प्लस में इसमें उसमा उसमें बेंजन भी आते हैं साहा ये भी दोस्तों इसमें काई में आते हैं महा प्राण में आते हैं और ये अलप प्राण में आ जाते हैं तो अलप प्राण 135 याद रख ले ना महा प्राण 24 याद रख ले ना मतलब 24 मतलब 2 और 4 बरगे के 2 दूसरा अक और गोस या सगोस में 3045 तो इह तो आपको पता चल गये खिक है यह घोस कौन से होते हैं बरगे के प्रथा मुर्दुतिये और घोस और सगोस यह जिसे सगोस भी कहा जाता है वह थे बरगे के 345 ठीक है आपसे पूचा जाता है कि निमन मैंसी बताई यह कौन सा सगोस वेंजन ह है ना तो अघोस आपको पता चल गया कि बरगे की पिरता मुर्दूती अघोस और बरगे की 3, 4, 5 जो होते हैं वो क्या कहलाते हैं सघोस कहलाते हैं ठीक है तो दोस्तों आज का अपना पहला प्रस्ण इसके पहले आपने वर्नमाला को बहुत अच्छे से पढ़ा था अब आप से पूछा जाता है यहां पर कि कौन सा सन्युक्त बेंजन हैं तो सन्युक्त बेंजन में चार विकल्प आपके पास हैं छा है ना चा टा और तो सन्युक्त बेंजन पूछा गया तो सन्युक्त बेंजन हम पढ़ते हैं दोस्तों कौन-कौन से छा स्रा ग्या और स्रा है ना यह क्या पढते हैं इब शन्युक्त बेंजन पढ़ते हैं टीयक है तो यहां पर आपका बिल्कुश सही आंसर क्या है चा यह क्या है शन्युकत बेंजन माना जात है ठीक है अब अंगलाकोस्टे आपको بتाना है दोस्तों छा ध्वनी का उच्चान स्थान क्या है चार विकल्प हैं आपके पास दंत है तालब है ओस्ट है या फिर वर्स है तो आप लगाईए मैंने आपको बताई थे कि जब हम पांच बरग पढ़ते हैं और पांच बरग के का चा टा ता पा तो का बरग कंट से बोला जाता है उसके बा और पा बरग होता है ओस्ट से ठीक है तो यहाँ पर आपसे चा पूचा गया तो यह चा किस बरग में आता है यह आता है चा बरग में ठीक है तो चा बरग के जितने भी अक्षर होते वर्न होते हैं वो काई से बोले जाते हैं दोस्तों वो बोले जाते हैं तालू से है ना त तालू से बोले जाते हैं तो आपका उत्तर भी क्या हो जाएगा यहाँ पर सी नमबर छा क्या है तालब है ठीक है अंगला क्वेस्चन देखो कौन तालब ध्वनी है तालब ध्वनी बताना है अब आपसे बनेगा क्वेस्चन तो फटाक से बताईए कमेंट में चार बिकल्प आपके सामने और तालब ध्वनी आपसे पूछा गया है तो दो सेकंड आपको दिये जाते हैं और आपने बिल्कुल सही आंसर का चैन किया है किसर जो तालब ध्वनी है वो है चा है ना चाबर्ग जो है चाबर्ग चाचाजा यह तालू से उच्चड़त होते हैं तो आपका चार बिकल्प में से बड़ा A, E, बड़ा E और A ये जो है इन में से आपको पस्चिस्वर की बारे में बताना कि पस्चिस्वर की अंतरगत कौनसा वर्न आता है ये आपको बताना ठीक है तो आपने चैन किया है दोस्तो बिकल्प नमर A और A नमर आपका बिल्कूल शाहिए ठ फास्चिस्वर की अंतरगात आता है A, फिक है? ये आपका right answer हो जाएगा, अंगला question है, इन में से कौन सा युग में अगोस ध्वनी हैं? अगोस और सगोस आपने पड़े हैं, हैना? तो अगोस और सगोस कौन से होते हैं? ये आपको बताना है दोस्तों, तो कौन से होते हैं? अपन ने पढ़ा था, कि दोस्तों, बर्ग के प्रतम और दुतिये अक्चर होते हैं, अगोस और बागी तीन, चार, पाँच जो वर्न होते हैं, वो क्या कहलाती हैं, सघोस या फिर घोस, है ना, तो यहाँ पर आपसे अगोस पूछा गया, तो बर्ग का प्रतम और दोस्तों यिएवर्न ना पावरगे के प्रतं और दुटी है ये क्या कहला लाएंगे दोस्तो अघौस कहलाएंगे है अगोस ठीक है इसको याद रखेंगे अब आपसे अंगला क्वेश्टन पूचा जाता है दोस्तो काब एंजन की विशाय में निम्न मेंसे कौन सा सही है काब एंजन की विसाय में बताईए अलप प्राण अगोस इस परस्ती कंठ ध्वनी हैं और बताईए क्या क्या होता है अलप प्राण में अपन पढ़ते हैं एक तीन पाँच है ना अलप प्राण में एक तीन पाँच यानि कि पर्थम तरतिये और पंचम वरन क्या होता है का इस परसीब एंजन भी है और का का उच्चान स्थान कंट से भी होता है तो का क्या हो जाएगा अलप्राण भी है अगोस भी है इस परसीब एंजन भी है और इसका उच्चान स्थान कंट है तो आपका उत्तर क्या हो जाता है यह नमबर सही हो जाता है का के बारे में पूचा का सूचक है किस ध्वनी का सूचक है ये रहे आपके चार बिकल्ब अनुस्वर किस ध्वनी का सूचक है बताईए नहीं है स्वरी नहीं है बताना है तो किस ध्वनी का सूचक नहीं है इंग्या किया रा या फिर या तो अनुस्वर किस ध्वनी का सूचक नहीं है ये आप से ब के बारे में अपन देखते हैं कि अनुसور से सम्मंद्त होते हैं और यहाँ पर नहीं है, पूछा गया, तो यह जो या है या यह नहीं है अनुसर है ना, अनुसर का सूचक नहीं है, यहा क्या हो जाता है आपका D मर छीकर फिर अंगला question आपको यहाँ पर बताना है दोस्तो उचान स्थान की आधार पर यहाँ बेंजन है तो यह क्या है बताईए उचान स्थान की आधार पर आपको बताना है तो यह किस बर्गे की अंतरगत आता है आपने पढ़ा होगा चा चा जा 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 यहाँ है ना पढ़ा है तो चावर्गे के अंतरगत आता है यहां, तो चावर्गे आपने देखा कि यह चावर्गे का जो उच्चानस्तान है वो क्या है चावर्गे का, कावर्गे का तो अपने देखा था कि कावर्गे तो कंट से उच्चरित होता है, फिर का के बाद आता है चावर्गे, तो चावर जिन ध्वनियों के संयोग से सब्दों का निर्मार होता है उन्हें क्या कहते हैं बताइए जिन ध्वनियों के संयोग से सब्दों का निर्मार होता है उन ध्वनियों को क्या कहते हैं बताइए ध्वनी पिर्ती ध्वनी वानी या फिर स्वनेम क्या कहा जाता है और आपने बिल दोस्तों को शेर जरूर करें और सेल्प इस्टेडी किलासेस का एप जरूर डाउनलोड करें ठीक है जहां पर दोस्तों आपके लिए कोर्स लांच किया गया हिंदी साहित का पंजाब मास्टर के डर के लिए TGT PGT आदी सभी जिसमें हिंदी साहित पूछा जाता है अब यहां पर आपको बताना है दोस्त उड़ा उड़ा ये ध्वनियों के विसाय में कौनसा कथन सुद्ध है सुद्ध कथन बताना है ये तालब ध्वनिया है ये मूर्धन उत्छिप्त ध्वनिया है इनका प्रियोग सब्द की आरंब मद तथा अंत में सरबत्र किया जाता है या फिर दौनों महाप्राण हैं अभी चार विकल्प में से आपको चैन करने के लिए बोला गया कि ये जो ध्वनिया है इनके विसाय में सुद्ध कतन कौनसा है तो आपने बिल्कुल सही आंसर लगाया है कि सर ये मूर्धन उत्छिप्त ध्वनिया कहलाती है अर्थात इन्हें दुई उच्चान की द्रश्टी से सा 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 बेंजन किस प्रकार की माने जाती है ये जो सा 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 है ये बेंजन किस प्रकार की हैं दोस्तों अंतस्त हैं वर्थ से हैं तालब हैं या फिर उसमें बेंजन की अंतरगत आती हैं उच्चान की द्रश्टी से आपको बताना है एक बिल्कुल शही आंसर हो जाता है दोस्तों ये कहलाते हैं क्या उसमें उसमें कहलाते हैं तो उत्तर चला जाता है कहां पर C की तरफ चला जाता है जो बिल्कुल शही आंसर है ठीक है अंगला question निम्न मैंसे कौन वर्न अंतस्त नहीं है अंतस्त कौन सा नहीं है बताए या रा हा या फिर वा अंतस्त कौन सा नहीं है अंतस्त नहीं बताना अंतस्त अपने पढ़े थे कौन कौन से पढ़े थे या रा ल या और वा के अंतस्त बेंजन के अंतरगत आते हैं ठीक है तो अपने यहां पर देखा कि सर या तो है रा भी है ला नहीं है लेकिन वा है तो यहां पर जो हा दिया है के अंतस्त के अंतरगत नहीं आता और चला जाता है उत्तर किस तरफ बी की तरफ ठीक है वेर यूड अंगल आसान question सबसे बनना चाहिए ये question हमेशा पूछे जाते हैं दोस्तों है ना तो यहाँ पर आपका बिलकुट शही है answer क्या है अंतस्त बेंजन इन्हें कहते हैं या रा ला वा इन बेंजनों को अंतस्त बेंजन कहते हैं और एक कई बार पूछे गए हैं फिर अंगला question आपसे प परियाप्त या फिर अपन यहाँ पर देखते हैं यहाँ पर आपका दो बिकल्प और दिये हैं दो बिकल्प आपको यहाँ पर दिये हैं दोस्तों यह हैं बेतोका और समुचित है ना तो यहाँ पर तो आपका यह समुचित सही हो जाएगा समुचित मतलब ओचित भी होता ह पूर्णी भी होता है इस प्रकार से ठीक है तो ये डी नमबर तो आपका बिल्कुर सही हो जाएगा फ्रंगले question को अपने देखेंगे कि हिंदी वरनमाला में उसमें वेंजन कौन से हैं उसमें बताना है ये चार बिकल्पें उसमें वेंजन हम पहले भी पढ़ चुके हैं और कहलाते हैं क्या उसमें वेंजन और ये नमबर आपका बिल्कुल सही हो जाता है ये नमबर ठीक है very old लिटी के जिन वरनों का उचार्ण करते समय केवल स्वास का प्रियोग किया जाए उन वरनों को क्या कहते हैं बताइए उन्वरनों को क्या कहा जाता है अगोस कहा जाता है शगोस कहा जाता है अल्प प्राण कहा जाता है या फिर महा प्राण कहा जाता है तो आपका right answer बिलकुर शही हो जाएगा दोस्तों यहाँ पर उन्हें कहा जाता है अगोस क्या कहा जाता है अगोस कहा जाता है और अगोस जो होते हैं आपने देखा होगा बर्ग के प्रिथम और दुतिये बरगे के प्रतम और दुतिये वर्ण क्या होते हैं अगोस होते हैं और तीन चार और पाँच ये क्या होते हैं दोस्तों ये सघोस होते हैं बरगे के तीन चार पाँच ठीक है इनको अपन को याद रख लिना है और सघोस और अगोस हो गए अलपिप्रान कौन होते हैं एक तीन और 5 अल्पिप्रान और महाप्रान कुछा होते हैं दो और 4 बर्गे के दुतिये और 4 तक्षर ठीक है इनको याद रखेंगे हिंदी में मूलते वर्णों की संक्या कितनी होती है वर्णों की संक्या मूलते बतानी है तो ये तो सभी को पता है कई बार पूचा भी जाता है तो ये भी पूचा जाता है कई बार 8 हैं, 9 हैं, 11 हैं या पर 14 हैं तो हिंदी बर्णमाला में स्वरों की संक्या कितनी मानी जाती है ये उत्तर आपको बताना है और स्वरों की संक्या आप से पूचा गया तो उत्तर चला जाता है 11 की तरफ ठीक है 11 और ए नमबर आपका बिलकु तो यह चार विकल्प हैं और बेंजनों की संख्या आपको बतानी है तो कितनी माने जाती है 32 33 34 या फिर 36 तो आसान सा अंत में आ आता है उन्हें क्या कहा जाता है अनुस्त्वर अयोग बाह अंतस्त या फिर अकारांत क्या कहा जाता है जिन सब्दों के अंत में आ आता है और आपने चैन किया है इसर जिन सब्दों के अंत में आ आता है उन्हें कहा जाता है क्या अकारांत ठीक है और डी नमबर आपका अकारांत बिलकुल शाही है जी नमबर ठीक है ये सरल कॉस्चन है लेकिन पूछे भी जाते हैं दोस्तों इनको आपको बताना है अयोगबाह है अयोगबाह है बिसर्ग महाप्राण संयुक्त बेंजन या फिर अलपप्राण तो अपने पड़े थे क्या पड़ा था कि जो अम होता है और जो अहा होता है ये क्या कहलाते हैं ये अयोगबाह कहलाते हैं तो इसको क्या बोलते हैं इसको बिसर्ग बोलते बिसर्ग तो ये बिसर्ग यहाँ पर दिया है तो ये क्या है अयोगबाह है यानि कि ये नमबर आपका बिलकुल शाही है फिर अंगला कॉस् आपका कमेंट जल्दी से आना चाहिए और राइट आंसर चला जाता है बिकल्प नम्मर एक की तरह पस्चिस्वर जो होता है वो होता है ए ए आपका विलकूर शाहिए ठीक है बहुत बढ़िया अंगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पर की निम्नमे से बताईए किस सब्द में दुत वेंजन है दुत वेंजन बताना यहाँ पर पुनाह या फिर इलाहबाद दुत आप समझते होंगे अभी समझ जाएंगे और बेकल्प के अनुशार दुत वेंजन का चेन करना है यह दो बेकल्प और है और आपका राइट आंसर एक क्वोस्चन पूछा गया है द पूचा गया दुट्वेंजन तो आज तक नहीं पड़े है ना इसलिए तयार रहना हिंदी वर्ण माला में अयोग वाह वर्ण कौन सी है चार बिकल्प है अयोग वाह वर्णों को अपन को चेहन करना है तो कौन सी होते हैं अयोग वाह वर्ण बताईए आ आ ए ए उ या फिर अ अहा तो अयोग वाह वर्ण पूचा गया और पहले भी अपन पड़ चुके हैं तो अम और अहा ये क्या होते हैं अयोग वाह होते हैं ठीक है कौन सा अमानक वर्ण है मानक नहीं पूचा गया अमानक पूचा गया यहां पर अमानक वर्ण पूचा गया तो अमानक जो वर्ण माना जाता है दोस्तों एक ज्जा जो है इस ज्जा ये क्या माना जाता है अमानक वर्ण माना जाता है और उत्तर चला जाता है आपका C की तरफ, च्री नंबर आपका सही है, निवन मैंसे कौन सा घोस वरन है, और घोस वरन की बारे में तो अपन ने पढ़ाई है, घोस यानि की सघोस, सघोस को ही घोस कहा जाता है, तो अपन ने देखा था कि बर्ग का परतम और दुती एक छर अघोस, और तीन चार पाँच सघ ठीख है, किलियर, अब यहाँ पर आप से घोस पूछा गया, यहनि कि सघोस पूछा गया, तो तीन, चार, पाँच, तो अपन देखते हैं दोस्तों, कि जो मा है, यह क्या है, पंचमबर्न है, पंचमबर्न हैं की नहीं, बिलकुल है, ठीख है, तो यह क्या कहलाएगा, यह या सघोस के अंतरगत आएगा, तो ये खा जो है, ये द्वतिये वर्न है, चा जो है, ये प्रतम है, ये ठा दुतिये वर्न है, तो प्रतम और दुतिये तो काई के अंतरगत आते हैं, अघोस के अंतरगत आते हैं, और ये जो मा है, ये पंचम वर्न है, ठीक है, तो पंचम वर होते हैं दोस्तों यहाँ पर 25 परकार होते हैं तो यहाँ पर बिल्कुश सही हो जाएगा छत्रग कि छा त्रा और ग्या किस परकार की बेंजन माने जाती है बताईए सन्योक्त अन्टेस्थ उसमें या फिर संधी छा त्रा ग्या किस परकार की बेंजन है तो अपन ने इनको प वर्णों की योग से बनाए जाते हैं वो क्या कहलाते हैं संयुक्त कहलाते हैं तो छत्रा और ग्या यह विवन वर्णों की योग से बनते हैं और इने हम कहते हैं क्या संयुक्त वर्ण ठीके संयुक्त बेंजन या संयुक्त बर्न कहलाती हैं AI वर्न क्या कहलाती है क्या कहलाती है नासिक, मूर्धन, ओस्ट है या फिर कंट तालब AI AI क्या कहलाती है यानि कि इनका उच्चान स्थान क्या है तो आपको पता होनी चाहिए कि जो AI और आई हैं इनका उच्चान थान हैं दोस्तों क्या है बताईए कमेंट में सभी लोग बिल्कुल सही बहुत वड़ी answer बताया है कि ए और आई क्या है कंट तालू यह क्या है कंट तालू होते हैं और विकल्प नमबर डू कि तरप आपका उ्तर चला जाता है ठीक है अगोस वरन कौन सा है वरन माला में यह तो पूछा जाता है दोस्तों सघोस अगोस कंटे तालू चान स्थान इनी को अपन को पढ़ना पड़ता है यहना अगोस वरन बताना है और अगोस में आपको यहाँ पर चार विकल्प दिये हैं और चार में से आपको च अंतरगत आते हैं अगोस की अंतरगत तो आपका उत्तर चला जाता है डी की तरफ ठीक है दी नम्मर आपका सा सा उसा ये तीनों जो सा होते हैं कि अगोस बरन की अंतरगत आते हैं तो यहां पर उत्तर भी चला जाता है डी की तरफ ठीक है अलपप्राण बरन कौन से हैं अलप अल्प प्राण और महाप्राण अपनने पड़े हैं अल्प प्राण एक तीन पाँच यानि कि बर्गे के एक तीन पाँच वर्न होते हैं बाकी महाप्राण दो और चार वर्न होते हैं ठीक है तो अल्प प्राण बर्न कौन से होते हैं यह आपको यहाँ पर बताना है तो question निवन मैंसे नासिक के बेंजन कौन से हैं जिनका उच्चान नाक से होता है दोस्तों बताइए तो नासिक के बेंजन कौन से कहलाती हैं तो अपन देखते हैं पंचम अक्षर जो होते हैं पंचम अक्षर में एक यहाँ पर वरन दिया है वो बरन कौन सा है वो है इन्या है ना और कई बार आपको याद भी रख लेना है ठीक है तो इन्हें दोस्तों कभी उसमें में रख दिया जाता है उसमें पूछ दिया जाता है बिकल्प में अकेला उसमें दिया जाता है कभी संगर्सी भी पूछा जाता है तो इन्हें हम उसमें संगर्सी कहते हैं ठीक है तो यह क् कंट में हम पढ़ते हैं दोस्तो कि कंट ध्वनिया वो होती है जो बर्ग के जो प्रिथम अक्चर होती है दोस्तो वो क्या कहला है प्रिथम जो काबर्ग होता है काबर्ग क्या कहलाता है वो काबर्ग कहलाता है दोस्तो कंट यानि कि इनका जो उच्चान होता है वो कंट से होत है और यहां पर आपने बिल्कुर सही आंसर बताया है कि जो कंट धनिया है वो है कौन सी का वर्ग का खा गा गा इंग्या जो होता है यह क्या होता है कंट से ठीक है अब ग्यावरन किन वर्णों की संयोग से बना है ग्याग्यानी का बताना है किन वर्णों की संयोग से कई बार question में पूछा गया कि ये किन बरणों की संयोग से बना होता है तो बताईए चार बिकल्प है सबी लोग comment में लिखते जाए वीडियो को like जरू कर दें हैना और ये रोज किलास 8 बजे होती है दोस्तों एक नई किलास आपको प्रेसित की जाती है या बरण किन बरणों की संयोग से बना है ये उत्तर अगर एक continue आप देखते हैं दोस्तों तो ब्याकरण में इससे हटके कोई question नहीं आ सकते है ना तो आपको continue देखना है और 35 का उत्तर आपका हो जाएगा दोस्तों कि आदा जा हलंत वाला जो जा है और इया बन करके क्या बनाते हैं या कई बार question आ गया है इसलिए आपको तैयार रहना है अगला question है अनु縸िक का संबंद होता है तो किस्ते होता है केबल नाक से केबल मोह से नाक और मोह दोनों से या फिर इनमें से कोई नहीं बताइए अनुनासिक का संबन्द जो होता है वो किस्ते होता है हमारे पास चार विकल्प हैं चार में से अनुनासिक का आपको बताना है और यहां पर सही आंसर क्या हो जाएगा आपने चैन किया है दोस्तों कि अनुनासिक का जो संबन्द होता है केबल नाक से नहीं होता नाक और मोहद यानि की छत्रग स्रय जो होते हैं ये क्या होते हैं संयुक्त वरण कहलाते हैं यानि की दोस्तों ये अन्न वरणों की सहाईता से बनते हैं तो योग से बनते हैं ऐसे इच्छावरन आपको बताना है कई बार पूचा गया और कई बार उत्तर भी गलत करके आते हैं कुछ लोग है ना कभी कभी यहां तो नहीं दिया कभी क्या दिया जाता है का पिला सा दिया जाता है है ना और यहां पर आदा का और सा दिया जाता है हलंत वाला का तो आपका उत्तर ये बाला होता है, आदा का और सा होता है, मिलकर के क्या बनते हैं, छा बनते हैं, है ना, तो याद रख लेना, अगर हलंत ना लगा हो, तो ये गलत हो जाएगा, उत्तर सही क्या होगा, ये हलंत बाला का होगा, और सा होगा, ठीक है, इसको याद रखेंगे, अंगला question है कौन सा टावर्ग नहीं है टावर्ग नहीं है बताना है ठा धा घा या फिर रडा तो कौन सा टावर्ग नहीं है अपन बर्ग के दोस्तों 25 अक्षर पढ़ते हैं है ना तो कावर्ग खावर्ग कचट तब पढ़ते ना अपन कचट तब कावर्ग चावर्ग टाव कावर्ग की अंतरा गताता है तो का खागा आपन पड़ते हैं उत्तर चला जाता है आपका डी की तरफ डी नमबर आपका बिल्कु सही हो जाता है अंगला क्वेस्चन है कौनसा वर्ण उचान की द्रश्टी से दंत नहीं है दंत नहीं है पूचाए दोस्तो तो बताइए किसक जागा उचान दंत से नहीं होता तो मैंने आपको बताया था का वर्ग कंट से है ना चा वर्ग दोस्तों काईसे तालू से और चा के बादा आता है टा वर्ग तो टावर्ग होता है मूर्धा से है ना और टावर्ग जो होता है वो दंत से होता है और पावर्ग होता है ओस्ट से तो यहाँ पर आपसे दंत नहीं पूछा तो ता था दा धा ना ये तो दोस्तो तावर्ग के अंतरगत आते हैं लेकिन जो टावर्ग है कि टावर्ग तो ता बिकल्प हमारे सामने हैं तालब बेंजन यानि की तालू से जिनका उच्चान होता है वो कौन से हैं तालू से बताना दोस्तो तो बताईए अपनने पड़ा था कि सर कावर्ग कंट से चावर्ग तालू से हैना फिर चा के बाद होता है कचट तावर्ग का चा चा और टा तो ज चावर्ग काई से के चावर्ग होता है दोस्तों तालू से अंगला कोश्चन आप से पूचा जाएगा अनुनासिक बेंजन कौन से होते हैं बताइए बर्ग के प्रत्मा अक्षर बर्ग के तरतिया अक्षर बर्ग के चतुरता अक्षर या फिर बर्ग के पंचम अक्षर चार कल्प हैं अनुनासिक बेंजन के बारे में हमें चैन करना है और आपने बिल्कुल सही उत्तर का चैन किया है कि सर अनुनासिक बेंजन की अगर बात करोगे तो उत्तर चला जाता है बर्ग के पंचा मक्षर बर्ग के के आधार पर बताईए कि मूर्धण बेंजन कौनसे है ूर्धण बेंजन आपको चैन करना है सबी लोगों कुछ तर्छान करना है और जिनवी सात्योंने अभी सैलफ इस्टडी क्लासे एप डाउनलोड नहीं किया है वो सैलफ अभी ने सही बताया अब आंसर आपको बताना है कि ये जो का गा जा और फा ये ध्वनिया किसकी है ये जो नुक्ता वाली ध्वनिया होती है दोस्तों ये नुक्ता लगाना नीचे ये जो नुक्ता वाली ध्वनिया होती है ये ध्वनिया किसकी होती है संस्कृत की होती है अर पहले ही समझ गहें कि जो नुक्ता वाली धुनिया होती हैं यह वाली है ना यह वानी जाती है दोस्तों अरबी फारसी अरबी फारसी की माने जाती है इनको याद रखेंगे अंगला question है यहाँ पर आपको बताना है कि बताईए कि नभीन विक्सित ध्वनिया कौनसी है नभीन विक्सित ध्वनियों के बारे में बताना है नभीन विक्सित ध्वनिया कौनसी कहलाती है यह चार विकल्प मैंसे आपको चैन करना है फटाक से उत्तर बताना है दोस्तो इस खा और गा जो है, यह दोस्तो नवीन वेक्सित धुनियों की अंतरगत आता है, और उत्तर चला जाता है बिकल्प नम्मर एक की तरफ, यह नम्मर आपका बिल्कु सही है, अंगला क्वेश्चन है, हिंदी भासा में बे धुनिया कौंसी है, जो जो दूसरी धुनियों की सहायत सहायता से बोली या लिखी जाती है, बताइए, जो दूसरी धुनियों की सहायता से बोली या लिखी जाती है, वो धुनिया क्या कहलाती है, यहाँ पर चार विकल्प है, स्वर, वेंजन, वर्न, या फिर अक्षर, क्या कहलाती है, हिंदी भासा में बे धुनिया कौंसी है, जो दूसरी धुनियों की सहाइता से बोली जाती है, तो बे कहलाती हैं बेंजन, बेंजन कहलाती है और बी नमबर आपका बिलकुर सही है, अंगला क्वेस्चन यहाँ पर आपको बताना है दोस्तों, का, खा, गा, फा, कौंसा उर्दू से लिया गया है, उर्दू से बताना है, कौंसा उर्दू से लिया गया, का, खा, गा, फा, मैंसे उर्दू से लिया गया जो वर्न है, उस बर्न को आपको चैन करना, तो आपने बिलकुर सही चैन किया है, पुलिसर जो गा है, जो स्वरी खा वर्न जो है, खा वर्न, यह उर्दू से लिया गया यानि कि आपका उत्तर जो हो जाता है वो D नमबर बिलकुल शाही हो जाता ठीक है Next है कौनसा वर्ण घोस है घोस बर्ण बताईए कौनसा घोस बर्ण है यह चार बिकल्पें घोस बर्ण का आपको चैन करना है घोस और अघोस अघोस होते हैं बर्ण के एक और दो यानि कि प्रितम और दूती एक्षर क्या होते हैं अघोस और तीन चार पाँच जो होते हैं सगोस कहलाते हैं तो यहाँ पर बताईए घोस या सगोस बात ये किये घोस को सगोस बोलते हैं, सगोस को घोस भी बोलते हैं, तो सगोस कौन से होते हैं, तीन, चार और पाँच, सगोस होते हैं, ठीक है, तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा दोस्तो, ता, था, दा, दा क्या होता है, दा त्र है सगोस महाप्राण धष्वन कूए है का है जा है है या फिर ठाय है सबस महाप्राण धवनी के बारे में आपको चैन करना है प्रशन किर्मांग है 48 पूट्टीएट में सघोस की बात आई यह सगोस भी है और महाप्राण भी है तो सगोस में अपने देखा था कि 3, 4, 5 और महाप्राण में अपने देखा था 2 और 4 तो यहाँ पर 4 यानि कि 4 जो बर्न है चतुर्त जो बर्न है बर्ग का चतुर्त जो बर्न है देखो कौन सा है है ना बताइए कि खा महाप्राण तो है लेकिन सगोस नहीं है तो का खा गा गा यह जो गा है कि क्या है दोस्तों यह जो गा है कि सगोस भी है और महाप्राण भी है तो तरफ कभी नंबर की तरफ चला जाता है अब यहां पर अपन को सुमेलित करना है कि स्वर्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध् है सबी लोग सुमेलित करेंगे दे स्वर्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध्ध क्या एक तीन पाँच कौन सा आ रहा है एक तीन पाँच अलप प्राण और दो चार महा प्राण होती है तो एक बताईए कौन कौनसी है एक तीन पाँच में कौनसी आ रही है एक तीन पाँच में बताना है और यहां पर घोस द्वनिया पूची गई घोस द्वनियों में क्या आता है दोस्तो घोस मतलब होता है सघोस और सघोस में आती है कौन सी तीन चार पाँच ठीक है तो इसको भी अपन को याद रखेना है और यहां पर जो आपका उत्तर दिया है वो d number दिया है और d number में दोस्तों आपका क्या हो जाएगा तीसरे का तीसरा यानि कि दोस्तों यहाँ पर एक का चा चा ता हाना ता पा और टा बिलकुल शही है यानि कि जो अलपे प्राण है ये तो एक तीन पाँच में ये पूरी आ जाएंगी ठीक है और ये जो घोस धनिया है घोस में आती है कुणकोंटी 3-4-5 और दोस्तों के संयुक्तवरन भी इसमें आ जाती है तो 6 धा और भा ये भी हो जाएगा तो यहाँ पर अपने देख लिए स्वरध्वनिया कुणसी है स्वरध्वनियों में अम अहा ये सभी आ गए तालब ध्वनियों में चाचा जा गया अल्प प्राण में अपने का तापा ये दोस्तों प्रतम एक तीन पांच होते हैं घोस्ट द्वनियों में देखा अपने तो ये घाचा धा के भागया ठीक है तो इनको अपन को याद रखेंगे ठीक है अंगला क्वेस्चन है चक्र का चक्का हो जाना किस ध्वनी किस ध्वनी प्रिविर्ति का उधारन है समी करण या फिर यहां पर आते हैं अपन अंगला जो अपना क्वेस्चन है यहां पर देखते हैं बेपर या फिर आगम है ना तो यहां पर आपका बिल्कुल सही जो आंसर हो जाएगा दोस्तों वो क्या हो जाएगा यहां पर देख रिना है कि बी नमबर आपका बिलकुर सही हो जाएगा और अंगला कोस्चन आपको बताना यहां पर अंगला है पाध्हनी का उच्चान स्थान क्या है पाध्हनी का मूर्धन् Legacy या फिर कंठ है बताईए पा धुनी अपन पढ़ते हैं ना का चा टा ता पा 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 जो होता है पा ओष्ट से तो एक क्या कहलाएंगी पा बर्ग जो है ओष्ट से उच्छरित होता है तो आपका राइट अंसर चला जाता है बी की तरफ और ओष्ट आपका बिल्कुल सही हो ज जाता है अर्दस्वर बताना है दोस्तों अर्दस्वर कौन से हैं अर्दस्वर कई बार पूचा गया है यह कोस्चन तो अर्दस्वर कौन से कहलाती है कि कमेंट में आपको जल्दी से कमेंट लिखना है अर्दस्वर की पूचा गया है तो आपने बिल्कुल सही उत्तर बता है यह जो या और वा होते हैं कि है अर्ध गहलाते हैं और बिकल्प नंबरएक जो है उसकी तरफ आंथर आपका चला जाता है अपको व्हार्ध द्वनिकी पिरयोश वोते हैं हिरस्त पिलोट excluded स्वर्ध्वनी के प्रकार कौन-कौन से हैं तो दीर्गिस्वर भी होते हैं फिलोत्स्वर भी होते हैं घरस्वर भी होते हैं मतलब उत्तर क्या हो जाएगा स्वर्ध्वनी के प्रकार पूचे गए तो उत्तर हो जाएगा उपर योग से तीनो वपर योग तीनो डी नमबर बि क्या होते हैं अलपप्राण महाप्राण यानि बी नम्मर आपका बिलकु सही हो जाएगा बिसर्ग का प्रियोग किन सब्दों में नहीं होता बताईए किन सब्दों में नहीं होता तदभाव सब्दों में तत्सम सब्दों में संकर सब्दों में या फिर उपरयोगत सब्दों में तो किन सब्दों में बिसर्ग का प्रियोग नहीं होता ये आपको बताना है और दोस्तों हमने पड़ा है कि तत्सम तदभाव और सं संकर मतलब होते हैं दो भाताओं की मिल जोल से जो सब्द बनते हैं उनमें बिसर्ग का प्रियोग नहीं होता और उत्तर चला जाता है आपका स्थी नंबर रेल गाड़ी है ना यसे कुछ संकर संकर सब्द होते हैं हिंदी की सा धुनी कई बार एक क्वेस्चन पूचा गया इस सक्कर तो हम तालू से खाएंगे तालू से सक्कर का इसे खाना है तालू से खाना है स्वेसा सक्कर का और सक्कर खाना तालू से स्वेसा जो ध्वनी का उच्चान सतान होगा वो क्या होगा तालब होगा तालब बयानी की आपका जो सी नंबर है वो बिलकुल शाई है अंगला था जा क्या पिर का और ता अगोस अलप प्राण दौनी कौनसी है प्रश्ण किरमांके 57 और अगोस भी है और अलप प्राण भी है अगोस कौन होते बरगे के प्रतम और दूती अक्षर अलप प्राण कौन होते एक तीन पांच है ना तो बरगे का प्रतम अक्षर का है बरगे क दोस्तो, साबर्ग जो था, उसका पृत्म अक्षर ये है, तो ये क्या कहलाएंगे, अगोस भी है और अल प्ला भी है, ठीके, तो ये आपका D नंबर बिल्को सही हो जाएगा, अघोस बरन कुंसा है अघोस बताना है, और अगोस मैंने आपको कई बार बताया है कि अगोस वर्ण बे होते हैं जो बर्ग का प्रिथम और प्रिथम और दुतिय अक्षर अगोस कहलाते हैं ठीक है तो अगोस और दोस्तो अगोस की अंतरगत सा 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 भी आते हैं तो इनको याद रख लेना अगोस वर्ण की अंतरगत सा सा सावी आते हैं तो D नमर आपका बिल्कुर सही हो जाएगा ए अघोस वर्न की अंतरगत ठीक है तो D आपका सही नमें से कौन सा वर्न स्वर है स्वर बताईए कौन सा है स्वर वर्न कौन सा है तो यहाँ पर स्वर पूचा है तो आपको उत्तर बताना है पोले अम और अहा इनका दोस्तो आयोग बाहर की अंतरगत आता है लेकिन अगर यहाँ स्वर क्वेस्चन आया तो आपका उत्तर आई सही होगा आई यहनि की ए नमर आपका बिल्कुर सही है ठीक है यह जिनों ने लगा है उनका इंसर राइट है और दोस्तो आज हमने यहाँ तक दोस्तो स्वर्फ बर्नमाला की बारे में पढ़ा इसी प्रकार से आप लोग पढ़ते रहें वीडियो को लाइक करते रहें सेयर करते रहें अपने मित्रों तक और दोस्तो डटे रहें और Self History Classes का एप डाउनलूट कर लें जिन भी सातियों को जूनियर टेट एक्जाम की तैयारी करना है वो निस्चे थी दोस्तो एप में एड़ीसन आज ले लें आप आज एड़ीसन आप ले सकते हैं रात 3 12 बजे तक दोस्तो और अपना जो है तैयारी उसको कर सकते हैं ठीक है तो सभी लोग वीडियो को लाइक और से जरू करें और दोस्तो लगी रहें तैयारी के लिए हम भी आपके साथ हैं आप भी पढ़ाई करें तो ये आपका वेल जो है आइकन उसमें लगा हुआ है ना तो इस प्रकार से Self Study Classes आपको सर्च करना है और ऐसे आईकन में आपको app मिलने बाला है ठीक है तो दोस्तो हम देखें कि play store में आपको इस प्रकार से देखेगा यह self study classes ठीक है यह play store में आपको self study classes का app दिखने बाला है ठीक है यह image उसमें डली है यह icon यह logo उसमें डला है ठीक है अब दोस्तो इसको install करना है यहाँ से आप install करेंगे ठीक है इस्ट्राल करेंगे तो बहां पर आपको नंबर मांगेगा जीमेल नंबर मांगेगा तो आपको टीपी आएगा तो आप रेजिस्टर्ट करके आंगे बढ़ेंगे